मस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ अभी शेक शुक्ल अफसर नामा में आज हमारे साथ 2018 बैच के IPS किरन चौहान जी मौजूद है उनसे हम बात करेंगे किस तरीके से उनका स्ट्रगल रहा किस तरीके से इस करियर को उन्होंने चुना अलाकि 36 केडरों को मिला है 36 में फिलाल वो बस्तर यानि जगडलपूर में पोस्टेड है और किस तरीके से उनकी जर्नी रही क्या उनका विजन है किस तरीके से उनके बढ़ना चाहते हैं बहुत सारी बाते अगले कुछ मिनट में हम शेयर करेंगे उनके साथ बातचीत करेंग किरंजी बहुत-बहुत स्वागत है अबके नमस्ते किरंजी सबसे पहले हमको बताईए आप कहां के रहने वाले हैं कहां इसकूलिंग हुई आपकी मेरा नाम किरंग है मैं बेसिकली बिलॉंग करता हूं महाराश्ट्रा से महाराश्ट्रा में कौलवापूर नाम का इक उसके बाद मैं पूने में चला गया, पूने मेरा मेकनिकल इंजिनिरिंग कंपलीड हुआ, तो पूने मुझे बहुत सारा एक्स्पोजर मिला, सिटी बैग्राउंड ता कापी अच्छा, और तभी मुझे उजे उपीसी एग्जाम के बारे में पता चला रूरल आगे बढ़ने में किसी प्रकार की कोई दिक्कते पदा नहीं करता है, क्योंकि आप वहां से जब पूने गया होंगे, तो एक ग्रामीर पर इवेष्ट से निकल कर, तो परस्नाल्टी में भी शायद कुछ फर्क पढ़ता है, क्या आपको वहां जब इंजिनिरिंग कॉलेज पहुँचे होंगे, तो बाकी के लोगों से बड़ी-बड़े कई शहरों के लोग के बीच अपने आपको किस तरीके से अड़जस्ट कर पा रहते हैं, मैं अफ़कुर्स वहांगा कि इस से परस्नेटी में फरक पढ़ता है, रूरल बैग्राउंड कुछ आपको अलग बाते रूरा में चीटी बेगड़ौंड कुछ आलग बाते सिखाता है, जैसे रूरल बैग्राउंड में था तो मुझे बहुत सारे वैल्ली जो श्ट्रगल करना बताता है, मतलब चोटी-चोटी बातों के लिए श्ट्रगल करना है, लाइप में, जैसे स्कूल के लिए जा रहे ह कुछ जल्दी बुक्स अच्छे बुक्स है वो जल्दी अवेलेबल नहीं हो रहे तो इन बातों के लिए हमें श्ट्रगल करना पड़ता है रूरल बैग्राउंड में बट इसका पॉजिटिव असर यह है कि आपको लाइप में ये श्ट्रगल कितना अच्छे से किया जा सकता हुज इसक आपने पताया सिटी बैग्डाउंड जिससा इस अच्छे सिटी बैग्राउंड आपको बहुत सार बड़ा एक्स्पोजर देता आ चीजह किस तरह से देखी जाती है पुग्रेस क्या होता है डेवलपमेंट क्या होता है रिसॉर्सिस क्या होता है अच्छे जो सिटी है वहां मुझे पढ़ने का मुखा मिला और वो एक टर्निंग पॉइंट था मेरे लाइफ में गाओं में जब आप पढ़ रहे थे तब क्या सिविल सर्विस के बारे में आपको पता था तब दिमाग में क्या चलता था आपका परिवार क्या सोचता था क्या बनना आगे आगे चल कर कुछ कभी मेरे परिवार ने मुझे कभी ऐसे बोला नहीं कि तुम्हें आगे जाके ये बनना है परिवार से मुझे पूरा फ्रिडम था परिवार को ऐसे लगता था कि अच्छा पड़े ये और अच्छा कई जॉब गरे ले ले उसके आगे उन्होंने कभी IAS IPS के बारे में तो मुझे बना जा सकता है काफी difficult होती है एक्जाम बहुत पड़ाई करनी पड़ती है 15-20 गंटे ऐसे बताया था मेरे curiosity तब जागरूद हो चुकी थी और मैंने पूछा भी सर को सर ये कैसे होता है मेरे स्कूल में मेरे स्कूल में मैने मैडम से पूछा कि क्या होता है एक्जाम इंजिनिरिंग में कर रहा था बट फॉर्चुनेटली मैं जहां रह रहा था वहां सभी लोग इसका ही प्रिपरेशन करते थे MPSC महारास्टा पप्लिक सर्विस कमिशन और उनको देखे मुझे ऐसा लगता था कि या रहे या रहे कितने पड़ाई कर रहे आच्छे ऑफिसर बन रहे हैं हम भी क्यों नहीं बने ऑफिसर्स वगरे जनरली थर्ड येर था तो थर्ड येर में मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं आगे जाके मुझे एपीसी देना है इवन मुझे प्लेस्मेट मी बिला था टीसियस में तो मैंने जॉइन नहीं किया तो डारेक्टली जैसे म क्या आपको लगता था कि नहीं मेरी परिशनाल्टी बाकियों से थोड़ी क्योंकि मैं ग्रामेट परिवरेश से कहीं दबा हूँ या कुछ संकुचित सा हूँ हर चीज में ठोड़ा सा संकोच करता हूँ क्या ऐसा अंतर आपको लगता है ऐसा कुछ हुआ It's all about mental confidence, आपका कितना confidence है, हमने अधी खुद को ऐसे मानना स्टार्ट कर दिया कि मैं किसी से कम हूँ, तो अपने आप में दिखेगा कि आरे मैं कम हूँ, कम हूँ, तो मैं पहले मानता ही नहीं था, मैं जब अब मैं थोड़ा सा ठंडा हो गया हूँ, अब तो 28 years का हो गया और अब बग्स training हो गया मेरा, but when I was 20, 21 तो मेरे में बहुत, अभी भी energy बड़ तब बहुत ज्यादा थी, और मैं जब engineering college में जहाँ पड़ रहा था, तो पूरे confidence से के तब पढ़ा ही करता था, I was topper there also, I think second, third topper, in many people fail हो जाते थे, वैसे subject में में top करता था, वैसे last 15-20 days में, तो वो confidence मेरा हमेशा है बना रहा, मतलब यदि मैंने decide कि UPSC मुझे करना है, मैंने engineering को कभी यह नहीं किया, उसको छोड़ा नहीं, तो वहाँ भी मैंने अच्छे से पढ़ाई करके, अच्छे marks लाए और खुद को establish किया, और उसके साथ मैं other activities में participate करता था हमेशा, NSS हो गया, त तो लोगों को मैं दिखता था, तो कभी मुझे मुझे ऐसा महसूस नहीं हो कि मैं किसी से कम हूँ, मुझे हमेसा ऐसा ही महसूस होता कि I am something different, तो मुझे लगता ही कि हर वेक्ति को यह होना चाहिए, कि मेरे पास कुछ ना कुछ अलग है, पढ़ाई ही रहने दो नहीं, तो कुछ अलग करके, confidence हमेशा, confidence is the key for any success, I think. TCS आपने जोइन नहीं किया, आपने कहा और UPSC की preparation में लग गए, तो आपके अंदर confidence निश्चित रूप से रहा होगा कि मैं इस को crack कर लूँगा, और भी बाकी लोगों के लिए बहुत से students होते हैं, सिर्फ UPS से नहीं, दूसरे किसी भी competition exam या दूसरी चीज में जाने के ल कि बहुत टफ पढ़ाई है, एक image जैसे आपने कायब बनी रहती है, बहुत पढ़ना पढ़ता है, हम नहीं कर पाएंगे, किस तरीके के अपने जाज़ पढ़ताल, अपना potential जाज़ से है, जो graduation का period होता है, वो बहुत crucial होता है, decide करने के लिए कि मुझे आगे क्या बनना है जाके, और इसी में decide कर लेना चाहिए, कि source लेना चाहिए, कि मुझे आ के क्या करना है, तो उसके लिए खुद को देखना पढ़ेगा, कि मेरा interest कहा है, जैसे मैंने खुद का judge किया, अनलाइज किया, अरे मेरा interest civil service examination है, तो यह मुझे exam देनी है, तो अब exam, नहीं तो कौन सा अब होता है, हर कोई feel difficult होता है, कोई simple business करना है, तो वहाँ भी difficulties आती है, आपको CAD देनी है, वहाँ भी difficulties है, medical sector में जाना है, वहाँ भी difficulties है, और IIT करना वो भी difficult है, simple तो कुछ नहीं है, तो आपको कुछ अच्छा करना है, तो आपको judge करना पढ़ेगा, कि मेरा potential क्या है, यह म confident रही है, और age का benefit लीची, इसमें, क्या होता है, कि आप जब 21 के होते हो, तो आपको कोई पूछने वाला नहीं होता है, कि तुम fail हो रहे हो, तुम pass हो रहे हो, तुम career में क्या कर रहे हो, घरवाले नहीं पूछते, society नहीं पूछता आपको, तो उसका advantage लीची है, तीन, 3-4 years आपके पास है, आपको लगता है, आपने capability है, तो जैसे मैंने TCS मुझे placement मिला था, तो मैंने घरवालों को बूल दिया, कि मुझे join नहीं करना है, मुझे 2-3 साल दे जीए, मैं यह exam दूँगा, यदि नहीं होता है, तो मैं plan B कुछ, दूसरा कुछ कर लूँगा, लेकिन आपको जाना है, लेकिन आपने पहले सी defensive खेलना स्टार्ट कर दिया, अरे मेरा नहीं हुआ, तो क्या करूँ मैं, यह job नहीं शोड़ू, ऐसा नहीं करना है, आप वहां रिस्क वीजिए, तीन साला पीजिल ही दे सकते हो, लाइक के उसमें, और इसका benefit यह रहेगा, यदि न आपको कितना समय लगा, जब आपने तयारी चालू की, first attempt, second, या कितनी attempt आपको करने पड़े, किस तरीखे से आपने यह crack किया, यहां तक पहुंचें, जैसे मैंने बताया, 2015 में मेरा graduation complete हो गया, उसके बाद मैंने सीधा preparation स्टार्ट किया, तो मैंने actually कई classes औरे नहीं किया थे मैं खुद preparation कर रहा था, और मैंने उस साल का form fill up किया, दो डाई मैने थे मेरे पास, दो मैने मैंने अच्छे से पढ़ाई की, और prelim मैंने दे दिया, fortunately I clear the prelim, मेंस भी मतलब अब तीन मेना time बचा है, तीन मेने में करना है, तो इदर उदर से books वगर पूछे मैंने लोगों को, और उसका भी पढ़ाई, fortunately मेंस भी मेरा clear हो गया, इंटर्यू, तो इंटर्यू में भी मेरा वही attitude, बट वहां मेरा काम नहीं कर पाया, तो मैं मैं इंटर्यू तो गया और मेरा selection नहीं हुआ, तो मैं first time था, first time मैं मैं इंटर्यू तो गया, तो मुझे पता चलिगाई कि आज not understanding what they want from me, तो ऐसी चीजे छोटी-छोटी गलती है कि मेरा perspective कैसा था कि भाई, मैं जो बोल रहा हूँ, वो सही है, बट बोर्ड का जो perspective था, वो काफी wider था, जैसे उन्होंने मुझे question पूचा था, कि Siwaji Maharaj कोई famous है, तो मैंने focus किया कि लड़ाई ये हो, बट मैं आज देखता जो दुख कम करने का काम किया, उसके लिए वो famous थे, तो ये वो wider perspective था, तब मैं नहीं दे पाया, बट जैसे मैंने आगे interview दिये, तब मैंने इसको correct किया, तो फिर ये कैसे interview में आप पास नहीं हो पाया, फिर अगला time, तो next attempt ऐसा, फिर्स attempt में इसलिए बूरा नहीं लगा कि कि fail हो गया, फिर्स attempt में interview तक आया हूं, अच्छी बात है, आज नकल हो जाएगा मेरा, बट second attempt real eye opening था मेरे लिए, मैंने मेरा clear नहीं हो पाया उस समय, तो it was, मतलब तब मुझे थोड़ा सा लगा कि, अरे exam क्या आए, मतलब जो बोलते है कि भाई, मैं interview तक गया last year, इस साल मे बुरा लगा मुझे, लेकिन दूसरे दिन सुबह में 6 बजे उटके लाइबरी में पढ़ाई करने के लिए चला गया, नहीं, देनाई, अच्छी जैसी कोई चीजी नहीं होई कि fail हो गया, आप कैसे, मतलब कुछी बार interview तक पहुंच गया तो, आप फेल हो गया तो आपको जयाना पढ़ाए भिरसे, आपको देखना पढ़ाए कि अगरी गलती की ही है, तो उस गलती का अनलाइजर करके चाम करने के लिए आपको जाना पढ़ाएक बिरसे, तो मैं, उस दिन मुझे बुरा लगा बो, लेकिन मैं ग remember, मैं आप कुछ पुछे यजे मुदा मुझे करत Um-huh. सु हब्क शपह recurs jáбमें सबसंदेख मेरे मेल के चआप कर दीज हम यह दो आखने हे जब 36 करल मिला तो क्या दिमाग में चल रहा था? क्योंकि दुर्प्रियृ इसा स में करन आप वहाँ कि नक्सल समस्या क्या रहेगी, यह, वह पहले तो डर लगा रहता था, कि आरे, चथिसगड कैसा होगा, थोड़ा सा पूरा लगाता, अजो फ्रैंक्ली कि आरे, चथिसगड मिला है, नक्सल समस्या उगए, बट ऐसे ही चीजए बाहर पता चलने लगी, तो अच्छा है और वहां जो चैलेंजे से वही अपोर्शनिटी है मतलब आप ऐसी जगह जा रहे हो जो इंडिया का बिगेश इंटरनल सेकुरिटी प्रॉब्लेम है आप कुछ कॉंट्रिबुट कर सकते हो सोसाइटी को समाज को वहां लोगों को जरूरत है प्रशासन की, पुलीस की तो यह मैंने फिर ऐसे देखना शार्ट कर दिया इस प्रॉब्लेम को और जब मैं यहां मेरे प्रोबेशनेर प्रेड के लिए बिलासपूर में आया और मेरा बस्तर दर्शन भी हुआ, धंतेवड़ा गया, मैं सुकमा गया, विजापूर गया तो लगा कि आरे ठीक है, कितना अच्छा है यह जगा, इतना भी कोई यह नहीं है और इसे यहां अच्छे से काम कर सकते हैं अब मेरी पोस्टिंगी जगदलपूर में और कि यहां इतने अच्छे लोग है, इतनी अच्छी सिठी है मैं सुकमा भी गया था, वहां भी 6-7 दिन रहे के आया तो I think it's a very good place अब घरवाले भी संतुष्ट होंगे कि नहीं है तो शायद मुझे लगता है कि लोगों का हमें इंक्रेज करना चाहिए कि आएके चातिसगड़ देखें कि इतना अच्छा है जो आज आता है उसके मन में इमेज बदल जाती है, चातिसगड़ आने पाद क्या आपको सबसे अच्छा लगा है मुझे यहां का culture अच्छा लगा है क्योंकि unlike any other states, चतिसगर की जो diversity है, वो बहुत काफी worried और reach है, यहां का जो natural environment है, जो काफी अच्छा है, यहां के लोग काफी अच्छे है, मतलब में चीजे को बहुत अची तरह से समझ पाते हैं, descent है, civilize है, तो यह चीज मुझे बहुत हैं और जैसे आपने काया कि biggest internal security यहां problems रहती है, आपकी समझ क्या कहती है, आपको क्या लगता है कि इस समस्या का समाधान किस तरीके से किया जा सकता है, जैसे शासनिस पर काम कर रही है, एक security related front है, जह हम हमारी security forces engage करती है, नक्षालाइट, that is very much important, second, development front, वहां हम रास्ते open क कर रहे, education, health facilities available करके दे रहे, basic basic, PESA Act हो गया, land rights हो गया, तो यह important है, उसके साथ winning the hurts and mind, लोगों में कि क्या important है, कौन सा रास्ता सही है, जो Indian Constitution का रास्ता जो सही है, तो लोगों को अकर्चित करे, यूद को जोड़े, हम mainstream 36 गर्ड, mainstream India, तो यह तीनों front पे काम अच्छे से हो बस्तर के हम बात करते हैं, अब तो बाहर से भी काफी लोग आ रहे हैं और देश धुनिया सब जगह से टूरिजम से लेकर हर जगह की दर्वाजे खोल रहे हैंपर, आपको लगता है कि यहां का प्राकृतिक सौंदर एक इमेज बदले में बहुत बड़ा रोल निभा सकता ह हाँ, अफकोर्स मतलब बस्तर में इतना टूरिजम का पोटेंशेल है, शायद किसी स्टेट के पास इतना नहीं रहेगा, इस लाइक केरला सिच्वेटेड इन मिडल समवेर, बस्तर तो काफी अच्छा है, तो इसका अवेरनेस बाहर होना चाहिए कि यह कल्चर, स्पेशली यहां की डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स है, उनका जो समस्कूरती है, वो इंडिया में नहीं, फॉरिंद में लोगों को पता चलना चाहिए, यह रिसेप्स के लिए लोग पहले भी आते थे, उनको इंकरेज करना चाहिए कि आप खिर से आईए, बुक्स लिखिए उन कि ऐसा कुछ ज्यादा यहां नहीं है, जो नक्षल नक्षल है, इतना इट्स नॉट लग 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 बिल्कुल और उस पर काफी काम भी हो रहे है, स्टे होम वगर आब लोग बाहर आके यहां के कल्चर को समझ भी रहे हैं और इमेज भी बहुत तेजी के साथ बदल रही है, अगर आपकी करियर की बाद करूँ चछतिसगर में आने के बाद, क्या आपको कुछ ऐसा चैलेंजिंग मोमेंट याद आप पड़ता है कि वो वक्त थोड़ा सा बड़ा प्रेशर वाला था या मज़ेदार था जो अभी तक के करियर में याद रहे गया आपको, अभी चैले अभी तो मैं विलासपूर सिपत में था तो पंचाइध एलेक्शन तब करवा रहा था, तो तीन जैसे मरवाई ब्लॉक हो गया, मस्तुरी ब्लॉक, तो वहां मैं पहली बार आयो, मैं बहुत नया था, मुझे पूली सिस्टिम के बारे में पता नहीं था पहले, और रिस्प अभी जगदलपूर में आया हूँ, जगदलपूर में इसपी सरकाफी बहुत अच्छे से मुझे सिखाते है, मार्क दर्शन करते है, और शेहर में जो कुछ जुवा हो गया, सट्टा हो गया, उस पे कारवाई जब करता हूं मैं, और एक बार आभी ज्रश्ट कली ही एक महि बेटा वो नशेह की दवाई अवेगर खाता था, तो उसको थाने में लाया गया था, महिला मेरे पास आई और बोली कि सर मेरे बेटे को छोड़ दीजिए, मैंने उनको पूछा कि आपका बेटा ऐसे-इसे करता है, घर में भी मारान करता है आपको नशेली दव, बोली आव मैंने थोड़ा सा humanitarian approach देके वहां कि बताया कि कारवाई थोड़ा सी सीतिल कर जीजिए, मतब देखता है कि रियाबिलेशन वगरे हो सकता है कि तो उनको आमने 151 के अंतरगत 6-7 दिन जेल के लिए बेज दिया, उसके बाद बाहर आ गया, उसका थोड़ा सा मैंने counselling किया, उ मैंने उनसे बात करके छुड़वा दिया, मैं उनको सीधा जेली बेज देता कि शायद उचोड नहीं पाता Of course पढ़ता है, यह preventive policing में आ सकता है, कि problem क्या है कि लोगों को पता नहीं कि क्या हानिकारक है, क्या अच्छा है, गलत संगत की वज़े से उसके इसमें आ जाते हैं और खुद को control नहीं कर पाते हैं, तो यह हो गया, और second है organize की तरह से जो चीज़े जलती है, जो organize की तरह, ज में counseling देना पड़ेगा, और जो यह organized तरह के से पैसे के लिए job कर जाए, तो इन पर हमें सकत कारवाई करनी चाहिए, तो यह officer क्या सोचते आगे को लेकर कि किस तरह के से आप अपने career को आगे ले जाएंगे, क्या कुछ दिमाग में चलता होगा, कभी आप अकेले बैठते हो कि इस तरीके से यह काम करना है, या कुछ इक्षाय होंगे कि यह करना है मुझे अपने career में, इक्षाय तो बहुत होती है, जैसे हम नई officers आते हैं, तो लगता है कि यार यह करना चाहिए, वो करना चाहिए, बट सबसे important है कि learning, जब तक मैं policing, basic policing अच्छे से सीख नहीं पाऊ यह चीजे सिखने के बाद फिर second step आएगी जो community policing, जहां लोगों का जो इस्वास है, और मैं यही मानता हूँ कि हमने policing ही basic अच्छे से सुदार दिया, तो लोगों का इस्वास अपने बढ़ने लगेगा, यदि police station में जो लोग आता है, वो संतुष्ट हो गए, पुलीस की का उनके लिए काम कर रही है, और मैं देखता हूँ कि police ऐसा department है, सबसे जादा काम करती है, 24 इंटो 7 जो बोलता है, वो सही में, दिवाली हो गया, VIP meetings हो गई, कुछ भी छोटा मोटा होता है, हमेशा वहाँ police रहती है, involved रहती है, फिर भी police का जो image है, वो इतना अच्छा नहीं ह मतलब यह तो आयर नहीं है, कि सबसे जादा काम एक department कर रहा है, और फिर भी लोगों में विस्वास नहीं है, कि police हमारी, तो आने वाले जो मेरा career ऐसे रहेगा, कि लोगों को लगना चाहिए, कि नहीं, यह department है, कि सबसे अच्छा काम भी करता है, और अच्छा department है, और समाज का सेवर थे, वही मैं सवाल भी करने जा रहा है, कि जब आप स्टूटेंट थे, तब आपके दिमाग में police की क्या image होती थी, और आप खुद इस department में officer है, तो आपके दिमाग में अब क्या image है, क्या difference आया है, पहले क्या सोच रहे थे, अब क्या सोच रहे है, जैसे बोला ज जैसे ही थी, कि मैं जा रहे, इन से बची है, कि police के पास नहीं जाना है, मतलब एक जो difference वाली feeling है, कि हम common city जने है, police कुछ अलग है, तो यह feeling मेरे मन में भी थी, जैसे मैं even पूने में था, तो वहाँ तो police को मैंने काफी करीब से देखा था थोड़ा, तो कि हर रोज कुछ न बन गया हूँ, तो मेरा हमेशे, मुझे अभी ऐसे लगता है कि police कि इतना अच्छा department है, कितने अच्छे लोग है यहाँ, वो जो मेरा perception था, as a citizen, मतलब, अभी भी मैं citizen हूँ, but citizen in uniform, तो यह आने के बाद मुझे लगता है कि बहुत अच्छा department है, हाँ, सब अच्छे ही लोग है, अब एक-दो लोग बुरे है, इसलिए पूरे department को तो यह नहीं बोला जा सकता है, हार जगा होता है, even other departments में भी है, society में भी है, और society में सही लोग आते है तो आपको लगता है, इमेज तोड़ने के लिए जैसा आप तो आफिसर बनकर पुलिस में आ गए, आम जनता के साथ भी पुलिस की बातचीत बढ़े ही है, बातचीत से शाएद इमेज टूटेगी, तो इस परकार के कुछ आयोजन होते रहना चाहिए, ऐसा कुछ होते रहे कल ही गंणा चो थी मैंने गंणा ठाना जोकोत्वालिये, गंणा मैंने अटेंड की, तो मेरा फोकस इसी पर था, जो मैंने बात दो रहा ही है, हम सबसे ज़्यादा काम करते हैं, बट हमारा रेकनाइशेशन क्यों नहीं होता, मैंने मेरे जो स्टाफ था, उन लोगों को पू क्या तुमारी समस्या है, उसको अच्छे से रिस्पॉंड कर देते हैं, इतना ही हम नहीं किया तो बहुत सारा चेंज हो जाएगा, तो मैंने कल दोनों थाने में, कल मैंने कोत्वाली में कि यह मेरे जो बोद्गार थाना है, तो वहां भी मैं जाके संजाना वाला हूं, और म मेरा जो स्टाफ है, उनको मैं परसुड करूँगा, परसुड करने के बाद हो सकता है कि 50% स्टाफ ने सुन लिया, तो तो यह बीगस पॉंटरबिशन, बिल्कुल आप जैसे युवाव के बाचिन सुन के बहुत सारी उमीदे बढ़ जाते हैं कि वाके में जो आप सोच रह परखेल लेता हूं, कभी मुवी बगरे देखता हूं मुजीक, मुवीज इस किस प्रकार की मुवीज पसंद करते हैं जैसे मुझे मुझे मुजे मुवीज लाफिंग जो हेरा फेरी उस टाइप की लाइट मुवमेंट जो यह वाली मुवीज अची लगती हैं, ज्यादा सी पुलिस की शांदार हो जाए, क्योंकि सबसे जादा काम वही करती हैं, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने की तो क्यों नहीं पुलिस की इमेज भी उतनी शार्प उतनी चमकनी चाहिए, उसी दिशा में काम भी कर रहे हैं, और उमीद हम करते हैं, कि यह यूओ ऑफिसर जो सूच रहे हैं, बहुत जल्द पुलिसिंग में दिखने भी लगेगी, और जो उनका थौट है, वो जमीन पर उत्रेगा और वाकी एक शांदार छवी पुलिस की बन जाएगी जन्ता के बीच में, और निशित रूप से जिस तरीके से एनर्जी के साथ वो काम कर रहे है, वो दिन दूर भी नहीं लगता, तो फिलाल अफसर नामा में आज इतना ही, अगली बार मुनाकाद फिर किसी दिकारी से तब तक दीजिये अजाज़त